नमस्कार दोस्तों, आज मैं आप लोगों को एडवांस और Triple Advance IVR machine में डिफरेंसेस डिस्क्राइब करने वाला हूं कि इस दोनों मशीनें देखने में तो सेम लगती हैं, हर चीज़ आवश्यकताओं के हिसाब से इसकी जो विशेषताएं और उसके फीचर हैं। तो चलिए मैं आज आप लोगों को ट्रिपल एडवांस और एडवांस दोनों मॉडल के बारे में डिस्क्राइब करता हूँ। ये दोनों मशीनें हार्डवेयर में देखने रूप में देखने में तो सिमिलर होता है। Advance IVR मशीन में चार Features मिलते हैं। एक होता है IVR कॉल राउटिंग का, इनबाउंड IVR के नाम से जानते हैं इसको। दूसरा है वॉइस ब्रॉडकास्टिंग, जिसमें क्या होता है कि एक रिकॉर्डेड वॉइस बनाया और दिन भर रिकॉर्डेड वॉइस कॉल कर रही है ऑटोमेटिक सिस्टम के थ्रू, मतलब वो रिकॉर्डेड सभी के मोबाइल्स पे जाएगी और कॉल कर लेगी। और उसके अलावा ऑटो डायलर होता क्या है कि स्टाफ जो होते हैं ना, ऑटो डायलर्स करते हैं, ऑटो डायल करेंगे और बातें करेंगे, जैसे ही फ़ोन रख देंगे वैसे ही अगली कॉल फिर लगने लगेगी। तो ये ऑटो डायल है, उसमें बार बार जैसे मोबाइल में बार बार टाइप करके मोबाइल में लगाने की आवश्यकता नहीं होती है, तो इसलिए ऑटो डायलर काफ़ी अच्छा होता है, जैसे कि सेल्स वगैरह के लिए काफ़ी प्रयोग किया जा सकता है। उसके बाद आता है बल्क मैसेजिंग का। ये सारे फीचर मिलते हैं इसके अंदर। इसमें भी सेम वोल्टी सिम सपोर्ट करता है, इसमें भी adapter, antenna cable, phone cable वगैरह हम आपको देते हैं। ओके, यहाँ पे प्रॉपर तरीके से Features दिए गए हैं और कंप्यूटर कॉन्फ़िगरेशन दिया गया है। ये सारा Advance IVR मशीन में है। कॉल रिकॉर्डिंग, जैसे कि कोई कॉल कर रहा होता है तो हम कॉल से जो भी बातें कर रहे होते हैं वो डिवाइस के अंदर रिकॉर्ड हो जाती है, तो ये बड़ा आसान हो जाता है रिकॉर्ड मेंटेन करने के लिए कि कैसे। तो ये Triple Advance IVR मशीन में आपको मिल जाता है। आप देखें ट्रिपल एडवांस में एक्स्ट्रा फीचर है वेलकम मैसेज, जो क्या होता है कि एक वॉइस बजेगी, उसके बाद टेलीफोन पे घंटी बज जाएगी, टेलीफोन पे घंटी बज जाएगी तो उठा के बात कर सकते हैं और सारी बातें रिकॉर्ड हो। इसमें एक दो दबाने की आवश्यकता नहीं होती है, जबकि IVR इनबाउंड उस दोनों में होता है, वॉइस ब्रॉडकास्टिंग दोनों में होता है, ऑटो डायलर दोनों में होता है, कॉल रिकॉर्डिंग उसमें नहीं होती है, इसमें होती है। बल्क मैसेजिंग आप दोनों में होती है, वॉइस मेल केवल इसी में होता है, Triple Advance IVR मशीन में उसमें नहीं होता है, कर सकते हैं। उसके बाद आता है स्पीड डायल, ये दोनों में कॉमन होती है। तो ये एडवांस में एक वेलकम मैसेज नहीं होता है, दूसरा वॉइस मेल नहीं होता है, तीसरा कॉल रिकॉर्डिंग नहीं होती है। यानी कि ये तीन चीज़ें जो है ना Advance IVR मशीन में नहीं होता है और ये तीनों चीज़ें triple advance IVR machine में होती है और दोनों की फ्रीक्वेंसी सिमिलर होती है, कोई प्रॉब्लम नहीं है। हर चीज़ लगभग लगभग देखने में कंप्यूटर की कॉन्फ़िगरेशन हर चीज़ देखी जा सकती है। ख़ास बात आप लोगों को बता दूं कि एडवांस और ट्रिपल एडवांस दोनों एक पीसी में चलाई जा सकती है। आप दो ट्रिपल एडवांस या दो एडवांस एक मशीन में नहीं चला सकते हैं, उसमें प्रॉब्लम क्रिएट करती है। कॉम पोर्ट कनेक्शंस में आपको बार बार प्रॉब्लम्स होगी, इसलिए जो है सिंगल मशीन ही एक कंप्यूटर में चलेगी। दो मशीनें अगर आप एक साथ एक कंप्यूटर में चलाना चाहते हैं तो एक एडवांस और एक ट्रिपल एडवांस आप चाहें तो ले सकते हैं, दोनों एक साथ वर्क करेगी। तो इसलिए दोस्तों ये सारी इन्फॉर्मेशन है। बाकी कोई भी इन्फॉर्मेशन और जानकारी चाहिए तो हमारे स्क्रीन पर दिए हुए नंबर पर कॉल करके हमारे एग्जीक्यूटिव से प्रॉपर जानकारी ले सकते हैं। लाइव डेमो चाहिए डिवाइस की तो हम लोग ऑनलाइन एनी डेस्क के जरिए लाइव डेमो भी दे देते हैं। तो ये वीडियो अगर अच्छी लगी हो तो लाइक ज़रूर करिएगा और आप लोग अगर इस चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा आगे की नोटिफिकेशन के लिए, क्योंकि आपको जो भी नई वीडियोस डलेगी तो आपको एक नोटिफिकेशंस मिल जाया करेगा, इसलिए सब्सक्राइब करना बेस्ट रहता है। बाकी आपको इस चैनल की जो वीडियोज़ है अपने दोस्त यार रिश्तेदारों को ज़रूर शेयर करिए, क्योंकि शेयर करने से वीडियो की रीच वगैरह क्रिएट होती है। थैंक यू दोस्तों, नमस्कार।